नमस्ते दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है आज हम पढ़ेंगे मूशला जड़ और अपस्थानक जड़ में अंतर जैसे की पैसने हैं मूशला जड़ और अपस्थानक जड़ में अंतर लिखो उत्तर है मूशला जड़ और अपस्थानक जड़ में निमलिखित अंतर है एक साइड लिखेंगे मूशला जड़ और दूसरी साइड लिखेंगे अपस्थानक जड़ पहला अंतर है ये जड़ें सरफ मूलंकोर से बिक्सित होती है मूशला जड़ सरफ मूलंकर से बिक्सत होती है ए जड़ें मूलंकर को छोड़ कर पौधे के किसी दूसरे भाग से बिक्सत होती है अपस्थानक जड़ मूलंकर को छोड़ कर पौधे के किसी दूसरे भाग से बिक्सत होती है दूसरा अंतर है इसमें प्राथमक जड़ से दुत्तियक वा तित्तियक जड़े निकलती हैं इसमें प्राथमक जड़ नहीं होती है ए जड़ें रेसे की रूप में होती हैं तीसरा अंतर है ए भूमी में अधिक गहराई तक जाती है मुशला जड़ भूमी में अधिक गहराई तक जाती है ए भूमी में उपरी सतय पर ही इस्तित होती है अपस्थानक जड़ भूमी में उपरी सतय पर ही इस्तित होती है चोथा अंतर है ए प्रायाहा दुई वीच पत्तरी पौधों में पाई जाती है मुशला जड़ दुई वीच पत्तरी पौधों में पाई जाती है अपस्थानक जड़ एक वीच पत्तरी पौधों में पाई जाती है तो हे गाईज एदियाप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हूँ तो हमारे चैनल को लाइक करें कमेंट करें सेर करें और सस्क्राइब करें धन्यवाद